तो hey friends, this is me Neha, welcome back to literature with Neha. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Alfred lord Tennyson की एक बहुत ही famous poem The Lady of Shalott की। ये पोएम काफ़ी लंबी है, लगभग चार साढ़े चार पेजेस की है। तो इस वीडियो में हम पोएम के लाइन बाय लाइन टेक्स्ट को डिस्कस नहीं करेंगे, बल्कि टेक्स्ट वाइज पूरी पोएम की समरी को डिस्कस करेंगे और पोएम से रिलेटेड सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। मेनली इस वीडियो को डालने का मेरा पर्पज़ यही है कि कम टाइम में आपको इस टॉपिक से रिलेटेड सभी पॉइंट्स क्लियर हो जाएं और एग्ज़ाम में इस पोएम से जो भी क्वेश्चंस आएँ वो ऑलमोस्ट सभी क्वेश्चंस आप अटेम्प्ट कर सकें। तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, इस वीडियो का फॉर्मेट कुछ इस तरीके का होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो इस पोएम को फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था 1833 में और फिर बहुत से चेंजेस करने के बाद इस पोएम को सेकंड टाइम पब्लिश किया गया, यानी रीपब्लिश किया गया 1842 में। नेक्स्ट पॉइंट है प्लेस। इस पोएम में बार बार जिन प्लेसेस का जिक्र होता है वो हैं आइलैंड ऑफ शैलोट और सिटी ऑफ कैमलोट। इनके बारे में विस्तार से हम आगे डिस्कस करेंगे। और बात करें कैरेक्टर्स की, तो इस पोएम में मेनली दो कैरेक्टर हैं। फर्स्ट और मेन कैरेक्टर है लेडी ऑफ शैलोट, जो कि एक फेयरी है जिसे आइलैंड ऑफ शैलोट पर कैद किया गया है। इस आइलैंड पर एक टावर बना हुआ है जिसमें ये काफ़ी सालों से कैद है और इसीलिए इस आइलैंड का नाम पड़ा है island of Shalott. Second character है सर लैंसलॉट, जो कि एक नाइट है, यानी राजकुमार है या शूरवीर। अब आते हैं पोएम की समरी पर। तो पोएम की शुरुआत में पोइट हमें डिस्क्राइब करते हैं आइलैंड ऑफ शैलोट की लोकेशन को। ये एक छोटा सा आइलैंड है जो कि एक नदी के बीच में सिचुएटेड है। इस नदी के एक तरफ बार्ले यानी जौ और राई के बड़े-बड़े खेत हैं और नदी के दूसरी तरफ पक्की सड़क है। इस आइलैंड पर एक टावर बना हुआ है जिसमें एक बहुत ही खूबसूरत फेयरी लेडी ऑफ शैलोट काफ़ी सालों से कैद है। दरअसल लेडी ऑफ शैलोट पर एक कर्स है, इसे एक शाप मिला हुआ है जिसके अंडर ये इस आइलैंड पर कैद है और ये रात दिन एक जादुई कपड़े को बुनती रहती है। उसके सामने एक मैजिकल मिरर है जिसमें वो सब कुछ देख सकती है जो उसके आसपास चल रहा है। वो उस मैजिकल मिरर में देख सकती है कि कैसे नाव में बैठकर लोग नदी में सफ़र कर रहे हैं, सड़क पर आते जाते लोगों को वो देख सकती है, सिटी ऑफ कैमलोट के अलग-अलग कोनों में क्या चल रहा है, ये सब कुछ वो मिरर में देख सकती है। लेकिन ज़रूरी बात ये है कि लेडी ऑफ शैलोट को जो शाप मिला है उसके अकॉर्डिंग ये अपनी खुद की आंखों से विंडो में से या बाहर जाकर कुछ भी नहीं देख सकती और जिस जादुई कपड़े को ये हर वक्त बुनती रहती है उसे बुनने से भी ये रुक नहीं सकती। अगर ये अपनी आंखों से रियल वर्ल्ड को देख लेती है या उस कपड़े को बुनने से रुक जाती है तो श्योरली इसके साथ कुछ बुरा होगा, लेकिन क्या होगा वो खुद लेडी ऑफ शैलोट को भी नहीं पता है।
इसीलिए वो सारे दिन बैठी बैठी कपड़ा बुनती रहती है और मिरर में देखती रहती है। अब ऐसे ही चलता रहता है, लेकिन लेडी ऑफ शैलोट अपनी इस लाइफ से बहुत परेशान है और वो आज़ाद होना चाहती है और अपनी आंखों से सब कुछ देखना चाहती है। तो एक दिन लेडी ऑफ शैलोट ऐसे ही कपड़ा बुनती रहती है, तभी वो मिरर में देखती है कि एक राजकुमार घोड़े पर सवार है और कैमलोट की तरफ जा रहा है। इस राजकुमार का नाम है सर लैंसलॉट, जिसके बारे में मैंने स्टार्टिंग में बताया था। ये डे टाइम था तो इस राजकुमार का फोरहेड और आईब्रोज धूप में चमक रहे थे और इसके पास जो भी लेदर के सामान थे वो सभी सनलाइट के कारण चमक रहे थे और ये एक टीरा लीरा सॉन्ग गाते हुए सिटी की तरफ जा रहा होता है। तो जैसे ही लेडी ऑफ शैलोट उसे देखती है तो वो अचानक से कपड़ा बुनना बंद कर देती है और खड़ी होकर अपने रूम में तीन कदम चलती है और विंडो में से उस राजकुमार के हेलमेट को वो देखती है और कैमलोट की सिटी की तरफ वो देख लेती है। तो लेडी ऑफ शैलोट पर जो कर्ज था, जो शाप था, उसके अकॉर्डिंग जो दो शर्तें थी वो दोनों ही शर्तें लेडी ऑफ शैलोट तोड़ देती है। तो अचानक से बाहर बहुत तेज़ तूफान शुरू हो जाता है, वो जादुई कपड़ा उड़कर विंडो से बाहर चला जाता है और वो मैजिकल मिरर छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाता है। ऐसा देखने के बाद लेडी ऑफ शैलोट घबरा जाती है और ये समझ जाती है कि अब उसके साथ कुछ बहुत बुरा होने वाला है। तो अब डर के कारण वो टावर से नीचे आती है और नदी के किनारे पर जाती है। वहाँ उसे पेड़ के नीचे एक बोट मिलती है। तो लेडी ऑफ शैलोट सबसे पहले उस बोट पर अपना नाम लिखती है। अब वो ऐसा क्यों करती है वो हमें पोएम के एंड में पता लगता है। फिर लेडी ऑफ शैलोट कैमलोट की तरफ देखती है और उस बोट को खोलती है और उसमें लेट जाती है। ये शाम का वक्त था, अंधेरा धीरे धीरे बढ़ रहा था और तूफान चालू था। तो लेडी ऑफ शैलोट ने जो वाइट कलर का गाउन पहना हुआ था वो इतना ढीला था कि तेज़ हवा के कारण इधर उधर उड़ रहा था। धीरे धीरे लहरें नाव को आगे ले जा रही थी और नाव में लेटी हुई लेडी ऑफ शैलोट गाना गा रही थी। पास ही खेतों में जो लोग काम कर रहे थे वो लेडी ऑफ शैलोट के इस आखिरी गाने को सुनते हैं, लेकिन वो कभी तेज़ गा रही थी, कभी धीरे गा रही थी। और फिर अचानक से उसका खून जमने लगता है और फिर लेडी ऑफ शैलोट की आवाज़ आना बंद हो जाती है, यानी लेडी ऑफ शैलोट गाना गाते गाते मर जाती है। लेकिन अभी भी धीरे धीरे लहरें लेडी ऑफ शैलोट की डेड बॉडी को सिटी के अंदर ले जाती हैं। अब तक लेडी ऑफ शैलोट की बॉडी पीली पड़ चुकी थी, लेकिन अभी भी वो चमक रही थी और बहुत खूबसूरत लग रही थी। जब बोट सिटी के अंदर पहुंच जाती है तो लोग बोट में डेड बॉडी को देखकर डर जाते हैं और किनारे के पास इकट्ठे हो जाते हैं। लेकिन उनमें ये जानने की क्यूरियोसिटी भी थी कि वो लेडी कौन है। तभी वो उस बोट पर लेडी ऑफ शैलोट का नाम पढ़ते हैं और जान जाते हैं कि ये वही फेरी है जिसे आइलैंड ऑफ शैलोट पर कैद किया गया था।
लेकिन अभी भी कोई भी बोट के पास नहीं जाता है। लेकिन सर लैंसलॉट बोट के पास जाकर कुछ सोचते हैं, फिर लेडी ऑफ शैलोट की खूबसूरती की वो तारीफ़ करते हैं और प्रेयर करते हैं कि गॉड इसकी सोल को ब्लेस करें। और इसी नोट पर ये पोएम ख़त्म हो जाती है। तो पूरी पोएम पढ़ने के बाद भी ये सस्पेंस सस्पेंस ही रहता है कि आखिर लेडी ऑफ शैलोट ने ऐसी कौन सी गलती की जिसकी वजह से उसे ऐसा शाप मिला और उसे ये शाप दिया किसने। इन दोनों सवालों के जवाब हमें कभी नहीं मिलते। अब आते हैं पोएम के टाइटल पर। तो लेडी ऑफ शैलोट इस पोएम में लीड कैरेक्टर हैं। इस पोएम की पूरी कहानी लेडी ऑफ शैलोट के इर्द गिर्द ही घूमती है, तो इसीलिए पोएम का title The Lady of Shalott रखा गया है। और कंक्लूजन यही है कि Lady of Shalott Alfred lord Tennyson का एक बहुत ही बेहतरीन वर्क है। तो पोएम के लाइन बाय लाइन टेक्स्ट को डायरेक्टली पढ़ना थोड़ा मुश्किल है, तो मैंने स्टोरी की तरह इस पोएम को आपके सामने प्रेजेंट किया है। अब अगर आप पोएम के टेक्स्ट को पढ़कर देखेंगे तो वो ईजिली आपको समझ में आ जाएगा। तो उम्मीद है कि ये टॉपिक आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक ज़रूर करें। मोर अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching. Thank you so much.